नमस्क्राइब दोस्तों दोस्तों काफसे सब बोदोस्ता केता अगर आप एक यूटूबर हो तो आप सभी को पता लगी गया हो कि इस समय काफी बड़ी समश्या हमारे देश के अंदर उत्पन हो चुकी है और हमारे देश को 21 दिनों तक लोगडाउन किया जा चुका है 21 दिनों तक सभी से आगरे किया गया है कि कोई भी अपने घर से ना निकले और अपने घर पर ही रहे कर अपने परिवार वालों कोई साथ सुरक्षित रह सके किसी परकार की कोई भी आवश्यक उनको काम हो तो ही वो रोड के उपर बाहर निकले अन्य था अपने घर पर ही रहे और सुरक्षित रहें क्योंकि करोना नामक बिमारी हमारे देश के अंदर एंटर कर चुकी है और काफी तेजी से ये फैलती चली जा रही है और ये जो बिमारी है ये हमारे एक दूसरे के संपर्क में आने से हमारी ज़्यादा से ज़्यादा फैलती चली जा रही है इसलिए सभी से अनुरोध किया गया कि कोई भी अपने घर से ना निकले तो इसके साथ साथ मैं आपको पता दू इसका असर हमारे यूटूब चैनल को पर यो में देखने को मिला है यानि कि हमारे जो सब्सक्राइबर हैं वो भी बहुती कम तेजी से हमारे बढ़ते चले जा रहे हैं यानि कि हमारे सब्सक्राइबर की मात्राइब में हमारे को बहुती कम हमें देखने को मिल रही है दीरी दीरी जो subscriber हमारे बढ़ते थे वो बहुती कम हो चुके हैं अब हमारे मालेजे एक दिन के अगर हमारे 200 subscriber बढ़ते थे तो ऐसी परिस्तिती इस समय आ चुके कि एक दिन के हमारे 50 subscriber हमारे channel को पर increase हो पार है तो ये सभी के सामने ये बहुत बड़ी समश्या उत्पन हो चुके है तो आप सभी से नोद है कि अगर आप अपने channel को पर subscriber के मातरा जादा से जादा देखना चाहते हो अगर आप ये चाहते हो कि आपके जो subscriber है वो दिन परती दिन increase होते चले जाए और जादा से जादा आपके channel को पर subscriber के मातरा बढ़ती चले जाए तो आप सभी से नोद है कि ऐसी परिष्टिती में आप ये मालिज़े अपने channel को पर रोजना videos अपलोड करिए चाहे एक videos हो चाहे दो videos अपलोड करिए जिससे क्या होगा आपकी audience आप से जुड़ी रह सकेगी और आपके videos को पर traffic आता रह जाएगा और जिसको भी आपकी information अच्छी लगेगी तो आपके videos को like भी करेंगे और आपकी channel को subscribe भी करते से ले जाएगे और छोटा सा अनुरोध माप से और करना चाहूँगा सभी से हाथ जोड़ कर एक छोटा सा आग्रह मा करना चाहूँगा कि आपके आसपास में, आपके घर में, आपके महले में, आपके कस्बे में कोई भी व्यक्ति ऐसा आपको दिखे जो कि अपने खाने की व्यवस्ता नहीं कर पा रहा हो उसके पास यह मालिज़ भोजन की व्यवस्ता करने के लिए किसी परकार का कोई भी पैसा नहीं हो क्योंकि 21 दिन बहुत जादा होते हैं 21 दिन के समय वो किस परकार से अपने घर वालों के लिए भोजन की विवस्ता कर सके क्योंकि काफी लोग ऐसे हैं हमारे देश के अंदर हमारे आसपास हमारे गाहों के अंदर जो रोज़ना मजदूरी कर कर, रोज़ना पैसा कमा कर, अपने घरवालों के लिए भोज़न की ववस्ता कर पाते थे, लेकिन इस समय ऐसी स्थिति है, कि वो अपने घर से बाहर ही नहीं निकल पारे, तो भोज़न की ववस्ता किस परकार से करेंगे, तो आप सभी से नोदे कि आप से जो भी बन सके चाहे वो भोजन की वेवस्ता हो या फिर किसी परकार के कोई भी पैसे की वेवस्ता कोई भी मदद आप उनकी कर सको अपने दुवारा अपने हैंड पर तो आप सभी से नोदे कि आप ऐसे लोगों की मदद करकर उनका सयोग करि वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना और दोस्तों अगर आप अपारी चैनल पे पहली बार आए तो वीडियो का लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा